स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Rocket Monday में। आज हम लोग एक वीडियो के बारे में बात करेंगे जो कि शायद आउटडेटेड हो जिस टाइम आप ये देख रहे हो। SLS के पीछे जो हुलुलू हो रहा है उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो ये Artemis 1 के बारे में बात कर रहे हैं। ये मंडे को 29 अगस्त को होना चाहिए था, जो कि स्क्रब कर दिया गया क्योंकि इसमें इश्यूज आए थे। और हिसाब ये समझिए, क्योंकि मैं वीडियो एडवांस में शूट करता हूँ, चांसेस है कि जिस टाइम आप देख रहे हैं अगर सब चीज़ अच्छा रहा तो सेकंड अटेम्प्ट हो चुका होगा और वो सक्सेसफुली लॉन्च हो चुका होगा। लेकिन देखिए उसका क्या होता है। और मैं मानता हूँ, चाहता हूँ कि ये सक्सेसफुल हो जाए, लेकिन चांसेस अब बहुत ज़्यादा कम हो रहा है इसके बारे में। तो देखिए, मैं, मुझे भी नहीं पता कि ये लॉन्च हो चुका है कि नहीं जिस टाइम आप वीडियो देख रहे हैं कि नहीं। तो बात करते हैं कि इसमें दिक्कत क्या हुआ कि जो मंडे को स्क्रब किया गया था उसमें क्या दिक्कत था। उसमें दिक्कत था कि जो इश्यूज ग्रीन रन के टाइम आया था, यानी ग्रीन रन इन्होंने दो बार किया, पहली बार किया डिफेक्ट आ गया, दूसरी बार किए तो भी काफ़ी हुचपुच हुआ, लेकिन उनका था कि नहीं हो, सब चीज़ सक्सेसफुल हो ही जाता। तो बात था कि थोड़ा सा हिंट था कि गड़बड़ है, लेकिन एक बात होता है कि ग्रीन रन जो अगर आप कर रहे हैं किसी चीज़ का तो ऑलमोस्ट आप रॉकेट को उतना ही लोड दे रहे हो जो लॉन्च के टाइम में हो रहा है। तो बात होता है कि अगर ग्रीन रन सक्सेसफुल हो गया तो लॉन्च ही कर दो ना। तो हिसाब वही रहता है कि लॉजिकल कॉल था कि रॉकेट को लॉन्च करने की कोशिश करें। ये बहुत महंगा होता है, मतलब रॉकेट को लॉन्च पैड में ला के ये करना सस्ता नहीं होता है। लेकिन बात होता है कि आ, हर रॉकेट जो है उसका एक लिमिटेड लाइफ स्पैन होता है, यानी जो टंकी है, पेट्रोल का टंकी नहीं है जो आप जब देखो तब उसमें फ्यूल भरिए, जब देखो तब फ्यूल हटाते रहिए। ये क्रायोजेनिक टेम्परेचर से डील करता है, तो यानी कि इस पर लिमिट रहता है कि कितनी बार इसको फ्यूल और डीफ्यूल किया जा सकता है। तो ग्रीन रन आप कर रहे हो, आप पूरा फ्यूल डाल के ख़त्म कर दे रहे हो, फिर से आप भर के कर रहे हो, तो ये मेटल जो है फटीग होने लगेगा। ये बना नहीं है इस तरह से कि मतलब बनाइए, टेस्ट कीजिए, लॉन्च कीजिए, ये नहीं कि बनाइए, टेस्ट कीजिए, फिर से टेस्ट कीजिए, फिर से टेस्ट कीजिए, फिर से टेस्ट कीजिए, ये खतरनाक हो जाता है। और प्लस जैसे ये सब सॉलिड बूस्टर्स हैं, इन सब का भी लिमिट है। मतलब जो भी कंपनी इसको सर्टिफाई करती है वो कहती है कि भैया प्लीज़ हमारे बनाने के छः महीने के अंदर लॉन्च कर दो, मतलब क्योंकि उसके बाद फिर होता है ना कि बाइंडर जो लगाया गया है इस सब का पाउडर को बाउंड करने के लिए, वो थोड़ा सा वीक होने लगता है। कुछ नहीं होना चाहिए आइडियली, लेकिन कुछ हो गया तब क्या कर लीजिएगा। तो हिसाब वही रहता है कि NASA का ये कॉल लेना कि जब इश्यूज आ रहे हैं तो भी क्यों लॉन्च लेने का रिस्क लिए। हिसाब वही था कि रॉकेट बहुत लंबे टाइम से फुल्ली स्टैक्ड हालत में है, यानी कि इसकी एज घटते चले जा रही है और इसे लॉन्च करना है, नहीं तो ये खुद से ही हवा में टूट जाएगा। तो हिसाब वही था कि मल्टीपल फ्यूल लोडिंग बार बार नहीं किया जा सकता था। तो सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले हो गया हाइड्रोजन लीक, जो कि अगर आप लोग देखेंगे कई बार हो चुका है, ग्रीन रन में भी हुआ था। तो हिसाब था कि उसको लोग प्रेशर से फ्लो बढ़ा के टेम्परेचर ड्रॉप करके ठीक कर लिए। और फिर दूसरी बात कि एक इंजन का कंट्रोलर वार्निंग देना है कि इंजन कूल डाउन नहीं हो रहा है, यानी कि इसमें चार इंजन दिए गए हैं, जो चार इंजन देख रहे हैं, स्टार्ट करने से पहले, स्पूल अप करने से पहले इसमें लिक्विड हाइड्रोजन बहाया जाता है ताकि इसका टेम्परेचर ठंडा हो जाए, और धीरे धीरे बहाया जाता है ताकि इसको शॉक ना लगे। और जब ये पूरी तरह से ठंडा डिटेक्ट कर लेता है कि हाँ हाइड्रोजन हम डाल रहे हैं, हाइड्रोजन बॉयल करके निकल जा रहा है दूसरी साइड से, तब इंजन स्टार्ट किया जाता है, क्योंकि ये झटका बर्दाश्त कर पाएगा गर्मी का, थर्मल लोड जो है।
तो वो नहीं हो पाया। अब रहा बात कि ऐसा क्यों हुआ, यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं कि शुरू शुरू में आया था कि कोई वाल्व लटक गया था, फॉल्टी वाल्व के चलते ये नहीं चल रहा था। फिर जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम आया कि वाल्व का इशू नहीं है, शायद टेम्परेचर सेंसर जो था वो फॉल्टी रीडिंग दे रहा था। तो ये दोनों हो सकता है या दोनों में से कोई एक हो सकता है, लेकिन कुछ गड़बड़ था जिस कारण से ये स्क्रब कर दिया गया। अब हिसाब ये है कि अगर ये प्रॉब्लम टेम्परेचर सेंसर का है तो चांसेस है कि आपको सेकंड लॉन्च देखने को नहीं मिलेगा जल्दी, अक्टूबर में देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि उसके लिए इस व्हीकल को वापस बिल्डिंग में ले जाना पड़ेगा, वापस इसको खोल खाल के ठीक करना पड़ेगा। तो अब वो भी समझिए इसका लाइफ स्पैन वो भी छोटा कर रहा है कि बार बार आप उसको ला रहे हटा रहे ला रहे हटा रहे, ये उस सबसे बना नहीं है। उस सब हिसाब रीयूजेबल रॉकेट नहीं है कि बनाया गया था एकदम हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त भरपुष्ट कि सब चीज़ संभाल सकें, उस हिसाब से नहीं बनाया गया। ये हवा महल है, हवा महल को आप कितना बार हवा से झेलिएगा। तो हिसाब वही है कि ये करना ही था उन्हें लॉन्च, लेकिन लॉन्च में भी बहुत सारा फॉल्ट आ गया। अब बात करें इस प्रोग्राम के थोड़ा History में जाते हैं, यानी कि ओबामा के टाइम में जाते हैं। तो बात था कि ओबामा को दिख गया था कि भैया ये ले डूबेगा देश को। तो हिसाब ये था कि इन्होंने 2011 में देखा था, उतना पहले हाँ आ, हिसाब ये था कि कोशिश किया ओबामा ने कि ये प्रोग्राम को कैंसिल कर दिया जाए। उस टाइम इस प्रोग्राम का नाम था कॉन्स्टिलेशन प्रोजेक्ट, और हिसाब ये था कि ओबामा का कहना था कि भैया तुमसे नहीं हो पावे, तुम बजट एकदम नहीं मैनेज कर पाते हो, तो तुम फोकस करो इस पे, जो भी चीज़ अनकमर्शियल है या नॉन कमर्शियल है, यानी कि रोवर्स बनाना, हैबिटेट्स बनाना, स्पेस स्टेशन बनाना, जो चीज़ अनकमर्शियल है वो चीज़ काम तुम करो, उसके लिए देश से तुम्हें पैसा दिया जाएगा। लेकिन जो चीज़ कमर्शियलाइज किया जा सकता है, जैसे कि रॉकेट लॉन्चेस ये सब है, वो सब प्राइवेट कंपनी को जाए। स्पेस एक्स उस टाइम धीरे धीरे गाड़ी आगे बढ़ने लगी, तो सबको समझ में आ गया था। और उस टाइम ये भी था कि बोइंग भी धीरे धीरे आ जाएगा, और देख ही लीजिए सक्सेसफुली देखिए मार्केट में रॉकेट लैब भी आ चुका है, ये स्पेस एक्स है, बोइंग पीछे छूट गया, लेकिन बाकी कंपनी आ गई, यूएलए भी प्राइवेटाइज हो गया है। तो हिसाब ये था कि इनका कहना था कि भैया आपसे बजट नहीं हो पाएगा तो आप बजट पे फोकस ही मत करो, आप बस फिक्स्ड कॉन्ट्रैक्ट पे बिडिंग करवाओ, लोग खुद ब खुद काम कर लेंगे। तो बात था कि ये इन्होंने कर दिया, कैंसिलेशन कर दिया। बात था कि उसके बाद ये हो गया कि कांग्रेस को ये बात पचा नहीं कि भैया प्रेसिडेंट ऐसे बंद कर दिया। और बात था कि ब्यूरोक्रेसी जो होती है कई बार अच्छी भी चीज़ होती है, लेकिन कई बार बुरा रिजल्ट भी आता है। तो इस बार बुरा रिजल्ट ये आया कि कांग्रेस को ये बात एकदम नहीं पचा, सारे सेनेटर्स को ये बात नहीं पचा, सेनेटर्स ओवर रूल कर सकते हैं। तो हिसाब ये रहा कि आ, उनका कहना था, वो भी एक तौर से सच कहना था कि बहुत सारा जॉब ये गायब हो जाएगा, क्योंकि समझिए ये सब वही जॉब थे कॉन्स्टलेशन में, वही जॉब को आगे बढ़ाया जाता था जो स्पेस शटल के टाइम में बनाया गया था। तो स्पेस शटल का टाइम से जो जॉब घसीटे जा रहे थे उसको कॉन्स्टलेशन में लाया गया। अब आप कॉन्स्टलेशन को कैंसिल कर दे रहे हो, वो सारे जॉब जो कि करीब करीब कहा जाता है कई हज़ार जॉब के आसपास का बात हो रहा है, क्योंकि जॉब मेन जॉब जैसे आप कह रहे हो कि रॉकेट में है, तो ऐसा नहीं है सिर्फ रॉकेट बनाने वाले आदमी को जॉब लगता है, उस रॉकेट बनाने के लिए जो फैक्ट्री बन रही है उस फैक्ट्री को बनाने का कॉन्ट्रैक्ट है, उस फैक्ट्री को मेंटेनेंस करने का, वहाँ के लोगों को रखने का, मतलब मतलब अच्छा खासा इकोनॉमी पर फ़र्क पड़ता है। तो हिसाब ये था कि बहुत ज़्यादा जॉब्स आप स्वाहा कर दोगे अगर ऐसा करोगे, तो इसीलिए उस प्रोजेक्ट को शुद्ध कैंसिल होने नहीं दिया गया। तो दोनों के बीच में यानी कि प्रेसिडेंट और कांग्रेस के बीच में एक वार्तालाप करा के SLS को बनाया गया। इसीलिए कई बार आप लोग सुनते होंगे SLS को सब लोग बोलते हैं ना सेनेट लॉन्च प्रोजेक्ट, कारण वही है कि पॉलिटिक्स के कारण इसे बनाया गया था, क्योंकि सबको पता था जो तरीके से स्पेस शटल बनाया गया था वो इकोनॉमिकल नहीं था।
तो SLS प्रोजेक्ट बनाया गया और इसमें और ज़्यादा गलती था, इसमें और ज़्यादा स्टूपिडिटी था, क्योंकि हिसाब ये समझिए कि ओरायन प्रोजेक्ट जब कि-, अ, किया जा रहा था, यानी ये जो आप कैप्सूल देख रहे हैं जो कि SLS के ऊपर रखा जाएगा, ये कैसे बन गया? आप खुद सोचिए कि ये सबसे मुश्किल होना चाहिए था, क्योंकि आप जितना भी कॉन्स्टलेशन प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे वो स्पेस शटल का कंट्रोल सी कंट्रोल we था, यानी कि यही रॉकेट सॉलिड बूस्टर जो आप देख रहे हैं ये स्पेस शटल का है। इसके ऊपर इनको आया कि इस, ये बहुत पावरफुल होता है, तो डिज़ाइन अगर सुधार दें, स्पेस शटल का डिज़ाइन बहुत ख़राब था, तो इसके मतलब सॉलिड बूस्टर लें, उसके ऊपर पेलोड लगा दें, काम खत्म, सेकंड स्टेज डालो, काम खत्म। उन्होंने लॉन्च करके देख लिया एक्चुअली ये काम करता है। तो हिसाब ये रहा कि फाइनल जो मेन रॉकेट था वो क्यों नहीं हो पाया। तो वही बात था कि जितनी बार भी कोशिश किया जाता है कि आप एक पुराने प्रोजेक्ट का माल लेकर उसको ज़बरदस्ती का नए प्रोजेक्ट में डालें, कचरा ही हो जाता है। और देखिए गड़बड़ कहाँ नहीं हुआ कॉन्स्टलेशन प्रोजेक्ट में, ओरायन में। क्यों? क्योंकि ओरायन फ्रेश था स्टार्ट से। हाँ भाई, इंजीनियर्स को पैसा दिया गया, भैया तुम बनाओ, बल्ले बल्ले बनाए। जब भी आप ऐसा हौच-पौच वाला सिचुएशन करते हैं, हमेशा आप सोचोगे कि कम बजट में होना चाहिए, लेकिन घूम फिर के आएगा भैया ऐसे सस्ता पड़ता अगर हम फ्रेश बना लेते हैं। तो यही नोटिस किया गया था, यही कारण था ओबामा का कि नहीं भैया ऐसे नहीं चलेगा। तो लेकिन SLS घुस ही गया ज़बरदस्ती का और सब चीज़ पैसा में बर्बादी लगा गया, क्योंकि हिसाब ये आ रहा कि हर मामले में कि अगर NASA फ्रेश करता कि ठीक है कॉन्स्टलेशन हटाओ, स्पेस शटल हटाओ, न-, जो लोगों का जॉब जा रहा है हम नया कॉन्ट्रैक्ट डिज़ाइन करेंगे, हम नए सिस्टम से बनाएंगे, लेकिन फ्रेश बनाएंगे, फ्रेश कि हाँ भाई हम बैठ के कर रहे हैं, आराम से काम हो जाता, सस्ते में निपट जाता और एक-, थोड़ा सा तो, अ, ओवर बजट जाता ही, लेकिन हो जाता। ऐसा नहीं होता कि ब-, कई बिलियन डॉलर आपका पर लॉन्च खाएगा। तो ये History है, यानी इसका History ही गड़बड़ है। तो अब बात करते हैं और कड़वा चीज़ के बारे में, NASA Office of Inspector General. तो ये इन्होंने ऑफिस में पहली बार, अ, मतलब ये लोग समझिए इनका काम होता है कि NASA पे थोड़ा नज़र रखना, और ये हर, अ, गवर्नमेंटल डिपार्टमेंट में होता है। और इनका काम रहता है कि, अ, मतलब जैसे गवर्नमेंट के पास कोई कॉन्ट्रैक्ट आया और प्र-, जैसे पावर प्लांट का कोई कॉन्ट्रैक्ट आया, पावर प्लांट कुछ ज़्यादा टाइम खा रहा है, कुछ ज़्यादा बजट ओवर रन हो रहा है, तो ये कम, अ, लोग जो होते हैं यानी इंस्पेक्टर जनरल्स, वो जाके स्टडी करते हैं कि भैया क्यों, मतलब क्या गड़बड़ हो रहा है। एक तो समझिए करप्शन को भी वो लोग थोड़ा बैलेंस रखते हैं। तो NASA में ये, इनका जितनी बार इन्होंने एनालिसिस किया, यानी ऑफिस ऑफ इंस्पेक्टर जनरल, क्योंकि कांग्रेस रिक्वेस्ट करेगी ऑफिस इंस्पेक्टर, भैया बताइए तो NASA को काहे इतना दिक्कत हो रहा है, तो वो लोग इन्वेस्टिगेशन डाल के पता लगाता है। तो बार बार उनको वार्निंग दे रहा था कि भैया तुम्हें कुछ करना नहीं आता, तुम ले डूबोगे, एकदम पूरी तरह से सीधा सीधा कि शुरू शुरू में मजाक जो आया था कि 2024 का जो आपने डेडलाइन दे दिया वो नहीं किया जा सकता, यही कम पहली थी बोल दिया नहीं किया जा सकता 2024 में। और हिसाब ये रहा था कि आर्टेमिस जो है सक्सेसफुल अब हो ही नहीं सकता, ये आया था जून 9 को। अब बात है कि ऐसा क्यों, बात है रॉकेट बन गया है, रॉकेट ऑलमोस्ट लॉन्च, चलो ठीक है थोड़ा ग्लिचेस हैं, आप उसको ठीक कर लोगे, फोर्स कर लोगे, ठीक कर लोगे, लेकिन उसके बाद क्या दिक्कत है। बात है कि SLS वा-, अ, ब्लॉक 1 जो अभी इस्तेमाल हो रहा है, जो आप लॉन्च पैड में अभी देख रहे हैं, वो फाइनल नहीं है, वो सस्ता माल है। अब बोलेंगे ये, ये भी दूसरा एक प्रॉब्लम था कि उनका अपर स्टेज बनाने के लिए टाइम चाहिए था, तो वो भी चूँकि फ्रेश नहीं करना चाह रहे थे, तो ज़बरदस्ती का दूसरे रॉकेट का अपर स्टेज डाल दिया, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा छोटा है, मतलब जितना पावरफुल होना चाहिए उतना नहीं है। जो वन बी आएगा, ब्लॉक वन बी, उसमें फाइनली वो अपर स्टेज लगेगा। अब साइड इफेक्ट, इनको दो लॉन्च टावर चाहिए, एक सस्ता लॉन्च टावर चाहिए जो अभी इस्तेमाल हो रहा है, दूसरा एक महंगा लॉन्च टावर चाहिए जो फाइनल पावर देगा। वही देखिए अगर ये सब फ्रेश करते तो बल्ले बल्ले। और ये लॉन्च टावर जो है, पहला जो ब्लॉक एम एल वन जिसको कहा जाता है, मोबाइल लॉन्चर वन है, वो कॉन्स्टलेशन के लिए बनाया गया था। और कॉन्स्टलेशन बहुत हल्का रॉकेट था, SLS संभाल ही नहीं पा रहा है उसको, तो उसी हिसाब से रीइंफोर्स करना, उसमें बहुत पैसा सिर्फ आग लगा दिया गया, पैसा लिए स्वाहा कर दिया गया। तो हिसाब ये है कि ये बहुत ज़्यादा बिहाइंड शेड्यूल चल रहा है। M L two, M L one जो है हो गया, आप हाथ थोड़ा थोड़ा मार के आप उसे निकाल दोगे, आप पहला आर्टेमिस लॉन्च भी कर दोगे, एक ह्यूमन मिशन भी आप कर दोगे, लेकिन उसके बाद जैसे ही आपको बड़ा पावर का ज़रूरत होगा, जिससे आप गेटवे, लूनर गेटवे बनाने की कोशिश कर रहे हो, वो ब्लॉक वन बी मांगेगा। ब्लॉक वन बी के लिए आपको एम एल टू चाहिए, एम एल टू अभी तक बनना शुरू भी नहीं हुआ है ठीक से। तो यहीं पे आ गया कि वो इतना बिहाइंड शेड्यूल है कि अगर आप आर्टेमिस कर देते हैं, आर्टेमिस आप लॉन्च कर देते हैं, तो <laughs> मतलब कि ह्यूमन चांद पे लैंड किए और उसके बाद ये लूनर गेटवे को फुल्ली ऑक्यूपाइड बनाना चाहिए था कि मतलब हर समय कोई ना कोई रहे, वो नहीं हो पाएगा सर। क्यों? रॉकेट का लॉन्च टावर रेडी नहीं है, रॉकेट को तो छोड़ ही दीजिए, लॉन्च टावर ही रेडी नहीं है। तो हिसाब ये आ रहा है कि दोनों मिशन के बीच में, यानी कि चांद पे आदमी को उतरना, डब्बा बोल के आना और उसके बाद वहाँ पे दोबारा जाने की ताकत के बीच में छः साल तक का गैप लग सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा बुरा बात है। ये बोल रहे हैं NASA management of the mobile launch tower two control June nine twenty twenty two को निकाला गया था। मतलब हिसाब सीधा रहा है कि आपको नहीं आता है कैसे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। और मतलब लिटरली अब कुछ कुछ जगह पे बात चल रहा है कि NASA को सू करना पड़ेगा कि ये आप मतलब आप बोनस कैसे दे दिए जब कंपनी, जिस कंपनी ने बेक्टल डिज़ाइन है, जिन्होंने आपसे पैसा उठाया कि हम आपके लिए बना के देंगे, वो नहीं बना पा रहे, तो उसको बोनस क्यों मिल जा रहा है? तो हिसाब वही समझिए कि बहुत ज़्यादा ख़राब रेटिंग है इस प्रोजेक्ट का। और इसका साइड इफेक्ट ये होता है कि रॉकेट थोड़ा सा ज़्यादा पैसा खा रहा है, कांग्रेस संभालेगा। अब आप कह रहे हो कि रॉकेट भी ज़्यादा खा रहा है, प्रोजेक्ट ही पूरा खा रहा है। आप कह रहे हैं मोबाइल लॉन्च टावर जो कि 600 मिलियन में होना चाहिए था, वो 2 बिलियन छूने पे है, वो भी ज़्यादा खा रहा है। तो समझ रहे हैं, तब तो गवर्नमेंट को तो कैंसिल करना ही पड़ेगा। गवर्नमेंट का काम होता है कि अगर ऐसे पैसा में आप आग लगा रहे हो, कैंसिल कर दो। तो समझ कितना ज़्यादा नुकसान होने लगेगा इसके चलते। तो समझिए, ओबामा पहले नोटिस किए थे, इंस्पेक्टर जनरल भी बार बार बता रहे कि भैया ऐसे नहीं चलाया जाता प्रोजेक्ट, भूखे गायब करो। तो आने वाले टाइम में क्या होगा? तो चांसेस है कि काफ़ी लोगों को अब समझ में आ गया कि ये सबसे बेस्ट फील्ड रॉकेट बनने वाला है, यानी कि अगर इसे लॉन्च कर भी दिया जाए, ज़बरदस्ती का एक दो मिशन करा भी दें, इसको कैंसिल करना ही पड़ेगा। कांग्रेस इतना महंगा बजट नहीं अफोर्ड कर सकता। तो हिसाब ये समझिए कि इससे होगा क्या? इससे होगा कि NASA को सीधा बोल दिया जाए भैया आप रॉकेट नहीं बनाओ, आप रॉकेट को सिर्फ आ, मतलब खरीदो, यानी कि जितने भी रॉकेट्स आने वाले टाइम में होंगे वो प्राइवेटली फंडेड और बिल्ट होंगे। तो प्राइवेटली फंडेड और बिल्ट का मतलब होता है कि कंपनी जैसे कि आपका रॉकेट लैब्स हो गया जो इलेक्ट्रॉन बनाया है, स्पेस एक्स जो अपना स्टारशिप पे काम कर रहा है, वो लोग बनाएंगे, आप बस खरीदोगे। जैसे अभी भी NASA काफ़ी सारे लॉन्चेस स्पेस एक्स के द्वारा करता है, बस आपको ये त्याग देना है कि हम रॉकेट डिज़ाइन करेंगे, आपको वो त्याग देना, आपसे नहीं हो पाएगा, आपसे नहीं हो पाएगा। तो हिसाब वही रहता है कि वो इनको छोड़ना पड़ेगा और ये पॉलिटिक्स का बात ही हटा देगा। और चूंकि ये पॉलिटिकल कॉस्ट ओवररन के कारण ये लटकेगा तो अब दोबारा नहीं होगी, उनका जॉब्स का क्या होगा, सबको समझ में आएगा भैया, क्योंकि अब पब्लिक को पता है कि आप प्राइवेट कर देंगे दाम ब-, कम होगा, कम दाम में हो रहा है तो आप क्यों पैसा में आग लगा रहे हो। तो चूँकि NASA पब्लिकली ओन्ड है एक तौर से कहिए, मतलब, अ, पब्लिक की प्रॉपर्टी है, तो उसमें भावनाओं में पैसा नहीं बहाया जाता, मिलिट्री नहीं है, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस नहीं है कि पैसा में आग लगा दो, उनको थोड़ा दिखाना पड़ता है। तो हिसाब वही है कि रॉकेट को प्योर कर दिया जाएगा। तो NASA करेगा क्या, NASA का काम होगा, अ, वो सर्विस के लिए पैसा देगा और फोकस करेगा अनडेवलप्ड एरिया पे, यानी कि technology को आगे ले जाने के लिए। NASA ने रॉकेट का डेवलपमेंट किया, NASA ने स्पेस स्टेशन का डेवलपमेंट किया, सब चीज़ कर दिया। अब प्राइवेट कंपनी वहाँ पे आके वो जगह को संभाल लेगी। ये NASA उससे आगे चला जाएगा कि ठीक है, रोवर्स बनाना, मार्स पे जाने के मिशंस करना, एस्ट्रोनॉट्स को ट्रेनिंग देना, वो सब मतलब समझ रहे, एक एक करके वो स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते जाएंगे और प्राइवेट कंपनी पीछे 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 उनका बोगी की तरफ पे खींचते रहेगी और वो मतलब सिर्फ समझिए एफिशिएंट कर देंगे। इंजन के अंदर बैठ के तो आप कहीं जाना नहीं चाहोगे ना, बोगी में बैठ के जाना चाहोगे। तो इंजन का काम होगा NASA का कि भैया हम खींच रहे हैं, हम technology ला रहे हैं, उसे आप कॉस्ट इफेक्टिव बनाइए, उसको आप, और ये कीजिए, क्या बोलते हैं, कॉस्ट इफेक्टिव बना दीजिए, उसे ईजी टू यूज़ कर दीजिए, उसे रीयूजेबल बना दीजिए। हम बस उस जैसे आप ये करने लगोगे हम दूसरे technology पे कूद जाएंगे, हम ज़्यादा एडवांस technology पे कूद जाएंगे। आप मतलब जैसे आप अगर मून पहुंचते हो हम मार्स पे कूद जाएंगे, आप मार्स पहुंचते हो तो हम उसके आगे पहुंच जाएंगे। तो ये समझिए NASA सिर्फ आगे चलता रहेगा और पीछे का जितना भी काम है ज़बरदस्ती का NASA अब नहीं करेगा, वो शांति से प्राइवेट को दे दिया जाएगा, भैया तुम लोग अब संभाल लेते हो, संभाल लो। और चांसेस है कि जितना टाइम SLS में लग रहा है कि न्यूट्रॉन रॉकेट भी कंप्लीट हो सकता है, और न्यूट्रॉन कंप्लीट हो गया तब तो सीरियस वाला भी बात हो जाएगी भाई। और स्टारशिप को थोड़ा टाइम लगने वाला, थोड़ा बड़ा चीज़ है, टाइम लगने वाला है, इसलिए देखिए अभी तक लॉन्च भी नहीं हुआ एक बार। तो देखिए आने वाले टाइम में क्या होता है, क्योंकि ये SLS तो कैंसिल हो चुका है, मतलब बस देखना है कि कितना जोर लगा के NASA कितना बार उसको घसीट सकता है। कैंसिल तो वो हो चुका है, इतना पैसा खा के वो नहीं चल सकता। <laughs> कांग्रेस ही बोले भैया ये क्या कर रहे हो, पैसा में आग लगाने थोड़े दिए हैं। तो ये था मेरा presentation S S S L S के बारे में, डिबाकल जो हो रहा है, जिसमें हुलुलुलु हो रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।